अब Telegram में आपको मिलने वाला है रोज सुबह में 60 सेकंड के अंदर में मॉर्निंग अपडेट, यानी रात में क्या हुआ, सुबह में कौन से स्टॉक न्यूज़ में है। मेरी कोशिश रहेगी 60 सेकंड के अंदर अंदर मैं Telegram में डाल दूं और ये एक्सक्लूसिव सिर्फ Telegram में रहेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जुड़ जाइए। आज हमने डाल दी है, आगे हमेशा मिलता रहेगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? देखिए, मार्केट में थीम चलता है और थीम के अनुसार सेक्टर। अभी जो थीम डिजिटल की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, ईवी की या रिन्यूएबल एनर्जी की, और ऐसे स्टॉक रिटर्न भी दे रहे हैं। आज का स्टॉक ऐसा स्टॉक है जिसको 2021 में एक न्यूज़ होने पर मैंने वीडियो बनाई थी, वहां से उस न्यूज़ के बाद रैली हुई और उसके बाद ऐसा गिरा कि लोग फंस गए। अब कैसे फंसे, क्यों फंसे, वो भी डिस्कस करूंगा। और अब 2022 में वापस से न्यूज़ है, यानी अभी न्यूज़ है। मेरी नज़र में एक बेस्ट वीडियो है एवरी ट्रेडर और इन्वेस्टर के लिए एज एन आई ओपनर। सीखने का मौका मिलेगा, कमाने का मौका मिलेगा और बहुत सारे स्टॉक में कैसे आप फंसते हैं और ना फंसें उसको भी समझने का मौका मिलेगा। तो मैं Mukul Agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन हिट कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे जब भी मैं लाइव आता हूं, वीडियो अपलोड होती है, आपको पता चल सकेगा और कमाएंगे। आज का जो स्टॉक है वो भी कुछ ऐसा ही है। कंपनी ने 19 अप्रैल 2021 को एक्सचेंज को इन्फॉर्म किया था कि वो नया एआई ऑटोमेशन प्लेटफॉर्म लॉन्च कर रहे हैं। वैसे ही उस दिन से स्टॉक में तेजी हुई, धूम मची और साथ में अगर चार्ट का कॉम्बो भी था और 42 रुपीस के ऊपर रैली होकर 73 तक गया, यानी ऑलमोस्ट पैसे डबल हुए। और जब गिरना शुरू हुआ तो 20 तक आ गया। अब पहले यहां पर यह क्लियर कर लेते हैं, फिर 2022 यानी अभी की लेटेस्ट न्यूज पर चलेंगे। अब आप खुद सोचें कि पैसा डबल हुआ, उसके बाद भी लोग क्यों फंसे? क्योंकि मोस्टली लोग जब रैली शुरू होती है तब नहीं लेते हैं, हाई पर लेते हैं। जब सब तरफ न्यूज चल रही होती है वहां पर वो नहीं, ये नहीं देखते कि कंपनी के फाइनेंशियल में कितना दम है, स्टॉक कितना ऊपर ले जा सकता है या न्यूज में कितना दम है, कितना ऊपर जाएगा। मुझे लगता है ये फर्क समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। सिर्फ ये ले लिया ऊपर ही जाना चाहिए, ये सोच गलत है। और मैक्सिमम लोग स्टॉक में सिर्फ इसलिए फंसते हैं कि एक गुड न्यूज पर रैली के बाद लेते हैं, टॉप पर फंसते हैं और ये सोचते हैं कि अब तो चलेगा ही चलेगा और सब बर्बाद हो जाता है। लेकिन मेरा सवाल आप सबसे है, क्या सिर्फ इतना होने से इन्वेस्ट करना सही है या पहले कंपनी को अच्छे से जानें, उसके फंडामेंटल को समझें, तब इन्वेस्ट करें? ये आप बताएं। मेरा मानना है ऐसे पे न्यूज में जब आता है तो चार्ट का तड़का मिलाइए, स्विंग का मजा लीजिए, लेकिन इन्वेस्टमेंट के लिए कंपनी से दोस्ती। अगर बात सच्ची और अच्छी लगी हो तो बटन दबा दीजिए लाइक का। देखिए ये कंपनी जो है ग्लोबल कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइडर है। यहाँ सॉफ्टवेयर सर्विस से 91% रेवेन्यू और सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट से 9% का रेवेन्यू आता है। और फाइनेंशियल की बात करें तो कंपनी का नेट इनकम लगातार गिर रहा है, जिसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप देख के शॉक हो जाओगे, जिस, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। और स्टॉक का नाम है Subex limited, software product company जो काम करती है डिजिटल ट्रस्ट के स्पेस में। अब आप कहोगे ये क्या है, तो फोकस करते हैं privacy, security, risk mitigation, predictability, confidence in data, mainly telecommunication का। इनके अगर मेजर क्लाइंट पे आओगे तो एयरटेल है, AT&T है, मैक्सिस है, टेक महिंद्रा जैसे नाम है। 75% जो इनके क्लाइंट हैं वर्ल्ड के टॉप 50 टेलीकॉम कंपनी में है, 98% कस्टमर रिटेंशन है। फिर फाइनेंशियल खराब क्यों? दिमाग वाली बात है, राइट है ना? यही चीज हमें समझने की जरूरत है, क्योंकि एक साइड जब हम देखते हैं अरे वाह दिग्गज नाम है, इनके पास क्लाइंट रिटेंशन है, तो भैया क्यों फाइनेंशियल क्यों गड़बड़ है, क्यों गिर रहा है, सवाल आएगा ना। यही हम अगर जिस दिन सोचना समझना चालू कर दें, स्टॉक के प्रति नजरिया बदल जाएगा। और वहां पर फिर जो मैंने एक वर्ड ऐड किया कि स्विंग का मजा लेते हैं, वो देता है बहुत पैसा। अब आते हैं शॉर्ट स्वीट latest news पर। तो सुबेक्स ने जियो प्लेटफॉर्म के साथ एक डील किया है, reliance के टेलीकम्युनिकेशन बिजनेस की 5G product line को बढ़ाएगा। अब यहां पर वही बात हुई जो 2021 में हुई थी, यानी न्यूज अच्छी है, सब अच्छा है, बट फंडामेंटल में कितना दम है। सिर्फ एक reliance के जियो प्लेटफॉर्म का नाम सुनकर हम अगर उम्मीद कर लें कि 3 महीने में 300 हो जाएगा तो गलत होगा या नहीं होगा? मेरा पॉइंट क्लियर हुआ या नहीं हुआ? अगर अभी भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि अभी तो वीडियो शुरू हुई है, क्योंकि अब हम फंडामेंटल पे चल रहे हैं। क्योंकि ये फर्क जो मैं हमेशा कहता हूं, थंबनेल की जगह रीड बिटवीन द लाइंस में जाना है, तो हमारे पोर्टफोलियो में कभी भी सरे हुए स्टॉक नहीं दिखेंगे। और हम जब न्यूज आ रहा है तो हम मौका भी नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि क्या मैं मौका छोड़ने की बात कर रहा हूं? नहीं, मैं बात कर रहा हूं आखिर नजरिया क्या है। तो मैंने ट्रेडिंग से मना ही नहीं किया, स्विंग ट्रेडिंग से मना ही नहीं किया, बराबर है। तो चलिए अब चलते हैं इनके फाइनेंशियल पे।
डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट का एक अगर आप हमारे लिंक से खोलते हैं जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आपको स्पेशल Telegram में ऐड कर दिया जाएगा। बेनिफिट सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप ओपन करें और अपडेट करें।
अब इनके फाइनेंशियल पे जब आते हैं तो सेल ग्रोथ 5 साल का देखोगे तो निगेटिव है, प्रॉफिट देखोगे 5 साल का निगेटिव है। क्यों दोस्त, बड़ी बड़ी कंपनी क्लाइंट रिटेंशन क्यों निगेटिव है, ये सोचने वाली बात है। फ्री कैश फ्लो देख लो निगेटिव है। यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, एक साल पहले अगर इनका फाइनेंशियल आपने चेक किया होता तो इनके पास फ्री कैश फ्लो 63 करोड़ का था, तो 63 करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी गायब हो गया और वो निगेटिव में आ गया। समझ पा रहे हो मेरी बात को? तो कंपनी में अगर R O C R O E जाओ बहुत पुअर है, 6% 3% का है, कहीं से अट्रैक्टिव नहीं है। थोड़ा सा और डिटेल देख लेते हैं। अब आपके सामने हम लेकर आए हैं इनका फाइनेंशियल।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अगर आप देखो तो नेट इनकम इनका जून 2021 देख लो, सितंबर 2021 देख लो, दिसंबर 2021 देख लो, मार्च 2022 देख लो, लगातार गिर रहा है, लगातार गिर रहा है। वहां पर इनका इबिटा लगातार गिर रहा है, इनका ईपीएस लगातार गिर रहा है। तो ये वो चीज है जब हमें क्या समझ में आया इस बात से कि चलो फाइनेंशियल अच्छे नहीं दिख रहे हैं तो मौका तो अच्छा है न्यूज़ का, जैसा मौका 2021 में लगा था, तो कोई बात नहीं। हम यहां पर चार्ट का तड़का मिलाएंगे और चार्ट के तड़के के साथ फ्लो में बहेंगे। अब जैसे देखिए 4 अगस्त को मैंने Twitter पर इसका चार्ट डाला, जब ये ट्रेड कर रहा था 32.20 पर क्लोज हुआ था, यानी मार्केट खुलने से पहले डाला था, और वहां पर मेक और ब्रेक दिया था मैंने 34 रुपए का। जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं तो क्या हुआ, उसके बाद ये स्टॉक गैप अप खुला और ट्रेड कर रहा है 39.95 पर जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं। ध्यान से फर्क को सुनिएगा, यानी क्या हुआ, चार्ट मार्केट खुलने से पहले डाला क्योंकि वहां पे भी एक ब्रेकआउट था 34 का जो मैंने Twitter के चार्ट में मेंशन किया, मार्केट सीधा गैप अप खुला 37 से 39.95 हो गया, यानी 20% की तेजी हो गई। अब इसका नेक्स्ट ब्रेकआउट क्या है, इसका नेक्स्ट ब्रेकआउट है 43 का। तो इस तरीके से होती है कहानी, जहां पे अगर फाइनेंशियल नहीं समझ में आ रहा है बट न्यूज में दम समझ में आ रहा है तो फायदा क्या होगा, नुकसान होगा तो कम होगा, अगर स्टॉक गिरेगा भी तो हम मामूली से नुकसान में निकल जाएंगे। लेकिन कम से कम जो लोग सुबेक्स में अगर बिना जाने समझे टॉप पे एआई की कंपनी है, एआई में ऐसा हो जाएगा, एआई में वैसा हो जाएगा करके अगर सोचो, बिना फंडामेंटल के अगर जिन्होंने 60-70 में लिया हो उनके शेयर अगर 20 रुपए 30 रुपए हो जाएं तो क्या हालत होगी, उनका तो पूरा दिमाग खराब हो जाएगा कि मैं कहां फंस गया। लेकिन उन्होंने वहां पर फाइनेंशियल नहीं देखने की कोशिश की। तो वहां पर मेरे नज़र में ये आज की वीडियो एक सबसे अलग वीडियो मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है, जो आपको सिर्फ सुबेक्स का नजरिया नहीं बाकी अदर स्टॉक का भी नजरिया दिखाएगा। उस नजरिए में हम जाके ट्रेड कर सकते हैं और वहां पर कहते हैं ना कि कब कहां इन्वेस्ट करना है, कब कहां स्विंग करके कमाना है, यानी मौका परस्त बनना है। <laughs> जहां जिस तरह का मौका बन रहा है एक जैसी चीज नहीं करनी है। यही है स्टॉक मार्केट, जहां पे अगर हम इस सोच के साथ चलते हैं तो पैसा कमा सकते हैं। तो कैसी लगी सोच कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए दोस्त, जिससे हर इंसान इस नए विजन को सीखे, समझे और कमाए। Thank you so much.